हमारी मुहिम छोटे गांव, कस्बों व शहरों के इतिहास को उजागर करने से शुरू हुई थी। आज हम गंगा किनारे गंगा जमुनी संस्कृति में डूबे एक छोटे से कस्बे makanpur, बिल्हौर की बात करें। आज भी हम रोजाना मंदिर,मस्जिद या गुरु द्वारे जाते हैं। अपनी अपनी तरह अर्चना करते हैं। हाथ जोड़ आंखें बंद कर एकाग्र हो शून्य में जाने की चेष्टा करते हैं ताकि पवित्र आत्माओं से आशीर्वाद प्राप्त हो सके। कहते हैं जितने शुद्ध या पवित्र मन से हम पूजन अर्चना करेंगे उतना ही शीघ्र ईश्वर से योग होने की संभावना होगी। मन्नत मांगने के तरीके अलग हो सकते हैं लेकिन देने वाली शुद्ध आत्मा एक ही होती है। मध्य काल से भारत में जगह जगह दरगाहें थी जहां हिंदू व मुस्लिम सभी इन दरगाहों पर मत्था टेकने आते थे। वो प्रथा आज भी वैसे ही चली आ रही है। 600 वर्ष पुरानी ऐसी ही एक गंगा जमुनी दरगाह बिल्हौर के makanpur में मौजूद है। कानपुर के डॉक्टर मजहर नकवी के अनुसार दरगाह जिंदा शाह मदार makanpur शरीफ शर्की, मुगल और अवधी वास्तुकला का संगम है, जहां हिंदू मुस्लिम सभी makanpur की हजरत badiuddin zinda shah madar की दरगाह में हर वर्ष उर्स पर आते हैं। makanpur को पहले खैराबाद के नाम से जाना जाता था। जब शाह मदार कन्नौज से आए तो एक राक्षस मकनदेव ने आतंक का राज कायम कर रखा था। स्थानीय लोगों ने सूफी से मदद मांगी जिसने राक्षस को वश में कर लिया। वो शुरू में एक कैदी के रूप में शाह मदार के साथ रहे और फिर अपनी आध्यात्मिक यात्रा पर निकल पड़े। उनका नाम दूर दूर तक फैल गया। उनकी भक्ति से प्रसन्न होकर मदार साहब ने मकनदेव को अमर करने के लिए खैरबाद का नाम makanpur रख दिया। हिंदू मुस्लिम एकता के लिए मशहूर makanpur शरीफ का उर्स लोगों की आस्था का केंद्र है। यहाँ रखी कुछ चीजें भक्तों को अत्यंत आकर्षित करती है। एक ऐसा नायाब प्याला है जिसमें रखे जाने वाले खाने में अगर जहर है तो वह रंग बदल देता है। बादशाह अकबर ने यहाँ पर एक चादर भी चढ़ाई थी। झाटफानूस में इस्तेमाल होने वाले राजा भागलमल के समय के शुतुरमुर्ग के अंडे भी रखे गए हैं। सराय घाट के पुल पर जहांगीर का लगाया गया शिलालेख यहाँ की पुरातन संपदा का प्रतीक है। इसे दरगाह में सुरक्षित करके रखा गया है।